Hi friends, welcome back to your favourite channel Udcra. तो आज जो मैच हम कवर करने वाले हैं वो है पीएसएल का अगला मैच जो कि खेला जाएगा Multan Sultans and Peshawar Zalmi के बीच में। तो अगर प्रीवियस मैचेस की बात करें तो आप देख सकते हैं मुल्तान सुल्तान्स ने दो मैच खेले हैं। पहला मैच ये एक रन से हार गए थे, तो थोड़ा अनलकी रहे थे, बट सेकंड मैच में क्या वापसी की है इन्होंने, नौ विकेट से मैच जीता अगेंस्ट क्वेटा ग्लैडिएटर्स। और वहीं अगर हम बात करें पेशावर ज़ालमी की, तो ये अपना लास्ट मैच जीत कर आ रहे हैं अगेंस्ट कराची किंग्स, और वो वो मैच भी काफ़ी क्लोज था, दो ही रन से जीता इन्होंने। तो दोनों टीमें अच्छे फॉर्म में हैं। तो आइए एक बार देख लेते हैं क्या पिच रहेगी। देखिए पिच की बात करें तो जो लास्ट मैच मुल्तान में हुआ था वो था ये मैच, जिसमें क्वेटा ग्लैडिएटर्स 110 पे ऑल आउट हो गए थे। और मुझे लगता है मैक्सिमम लोगों का Prediction इसमें गलत हो गया था, because इतना किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि 110 पे ये ऑल आउट हो जाएंगे। बट I don't think कि पिच का उतना उसमें रोल था। मुझे लगा कि थोड़ा सा इन्होंने इररिस्पॉन्सिबल शॉट्स खेले क्वेटा ग्लैडिएटर्स के बैट्समैन ने, जिसकी वजह से ये मैच हार गए। अदरवाइज़ आप देखें मुल्तान सुल्तान की तरफ से जब बैटिंग करने आए तो राइली रोसू ने क्या बैटिंग करी, और बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा कि ये सेम पिच है। तो I don't think pitch इतनी ज़्यादा ख़राब है, बट स्टिल फास्ट बॉलर्स को मदद है, ये तो क्लियर है। तो क्लियरली यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि ओवरऑल बैटिंग के लिए ये काफ़ी फेवरेबल है एंड पेसर्स को सूट करेगा। स्टार्टिंग में पेसर्स को हेल्प है, बाउंस अच्छा है पिच पे। और इस वेन्यू पे देखा जाए तो रिजवान का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, मसूद का भी रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। इनफैक्ट डेविड मिलर ने एक ही मैच खेला है। तो देख लेते हैं बॉलिंग में एहसानुल्लाह ने क्या बॉलिंग कराई लास्ट मैच में, अकेले ही मैच को ले गए ये उठा के। और एवरेज स्कोर की बात की जाए तो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 182 है। बॉल फर्स्ट करते हैं ज़्यादातर जो लोग टॉस जीतते हैं कप्तान, और जनरली बैटिंग फर्स्ट Team जीत रही है मैचेस, तो 80% विन दिखा रहा है team batting first. But last match में उल्टा हुआ, तो थोड़ा सा मिक्स्ड है। बाकी हम लोग ये मान के चलेंगे कि अराउंड 170 से 180 तो रन बनेंगे ही बनेंगे। और सेकंड इनिंग में भी पिच एज सच कोई ख़राब बिहेव नहीं करेगी, इनफैक्ट और बेटर ही हो जाएगी बैटिंग के लिए। तो पहले बात कर लेते हैं मुल्तान सुल्तान के प्लेयर्स की। तो ओपनिंग करेंगे शान मसूद एंड मोहम्मद रिजवान। शान मसूद की बात करें, जैसा कि आप देख सकते हैं लास्ट मैच में तीन रन पे आउट हो गए, तो कुछ खास नहीं कर पाए। बट स्टिल मैं इनको लेके चलूँगा because ये एक टेक्निकल बैट्समैन है और 30-35 रन आराम से बना सकते हैं।
और अगर जम जाएं तो हो सकता है बड़ा स्कोर भी बनाएं। एंकर करके चलते हैं इनिंग को, ज़्यादा फ्लैम्बॉइंट प्लेयर नहीं है, तो इनको मैं पिक करके चलूँगा अपनी Team में अभी के लिए। देन बात करें रिजवान की, तो इनको तो मिस्टर डिपेंडेबल हैं ये, हर मैच में रन बनाते हैं, तो इनको बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करेंगे। थोड़ा सा फॉर्म में नहीं लगे मुझे, क्योंकि जो इनिंग्स थी वो काफ़ी स्क्रैपी थी। आप देख सकते हैं चौंतीस बॉल पर अट्ठाईस रन बनाए हैं, मेजर रन्स रोज़ू ने बनाए हैं, तो पिक फिर भी हम करके चलेंगे। एक सेफ कैप्टनसी के भी ऑप्शन है, because wicket keeping से भी पॉइंट्स देंगे ये। तो मसूद और रिजवान दोनों को मैं पिक करूँगा। देन रोज़ू की बात करें, राइली रोज़ू की, तो क्या इनिंग खेली इन्होंने और क्या इन्होंने आगाज़ किया है अपना पीएसएल में, और बहुत ही बेहतरीन शॉट्स का मुजाहरा दिखाया है इन्होंने इस मैच के अंदर, तो इनको भी हम ज़रूर पिक करके चलेंगे, मैक्सिमम लोगों की Team में होंगे ये, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं डेविड मिलर। तो मिलर की बात की जाए तो मेरे हिसाब से जो नंबर फोर्थ की पोजीशन होती है टी ट्वेंटी में, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो अब ये हमें डिसीजन लेना होगा, या तो हम मसूद को ड्रॉप करें, ठीक है, और मिलर को पिक करें, या फिर हम रोज़ू को ड्रॉप करें। अब रोज़ू एक कह सकते हैं इम्पैक्ट प्लेयर हैं, इनको अगर ड्रॉप किया और अगर इन्होंने तेज़ी से रन बना दिए तो ये बहुत ज़्यादा नुकसान कर जाएंगे। मसूद मुझे लगता है उतना नुकसान नहीं करेंगे, बिकॉज़ अगर तीस पैंतीस रन बना भी दिए इन्होंने तो इनके अराउंड तीस पैंतीस रन आएंगे चालीस पैंतालीस गेंदों में, ठीक है, या फिर तीस पच्चीस तीस गेंदों में, ठीक है। तो कुछ बहुत ज़्यादा स्ट्राइक रेट नहीं रहेगा। तो और इनके सामने जो बॉलर हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं, वहाब रियाज, तो हो सकता है ये जल्दी भी आउट हो जाएं। तो मैं मसूद को ड्रॉप करूंगा अपनी Team में से और मैं मिलर को पिक करूंगा, ठीक है। तो जो तीन बैट्समैन होंगे वो होंगे रिजवान, रोज़ू एंड मिलर, ठीक है। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट आएंगे केरन पोलार्ड। मुझे ऐसा लगता है अगर पहली बैटिंग आती है तो तो इन्हें कंसिडर कर सकते हैं, बट सेकंड बैटिंग में इनको मैं कंसिडर नहीं करूँगा, बिकॉज़ इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा लो है। तो जब तक ये बैटिंग करने आएंगे और अनलेस बॉलिंग पिच नहीं है कम्प्लीटली कि भाई विकेट्स गिरने ही गिरने हैं, तो तो इनको पिक करना बेकार है। और सेकंड इनिंग में हमने देखा कि बैटिंग पिच, पिच और भी ज़्यादा बैटिंग के लिए कंड्यूसिव हो जाती है, बिकॉज़ राइली रोजू ने अकेले मैच जिता दिया, ठीक है, रिजवान एक तरफ से एंकर करते रहे, तो इसलिए सेकंड इनिंग्स में तो मैं कैरन पोलार्ड को बिल्कुल भी पिक नहीं करूँगा और अभी बॉलिंग भी नहीं करा रहे हैं ये, तो इसलिए भी मैं इनको पिक नहीं करूँगा अपनी Team में, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो कायरन पोलार्ड के बाद आएंगे खुशदिल शाह। खुशदिल शाह देखिए बॉलिंग कराते हैं तो तो अच्छे पिक होते हैं, लेकिन अगर बॉलिंग नहीं करा रहे हैं, जो कि इन्होंने अभी तक नहीं कराई है इस टूर्नामेंट में, तो ये बेकार पिक हैं। लास्ट मैच में हमने इन्हें पिक किया और ये ऑलमोस्ट बिल्कुल वेस्ट गए, ठीक है, तो इनको भी मैं पिक नहीं करूँगा अभी के लिए।
Then next है अकील हुसैन, जो कि इम्पॉर्टेंट बॉलर हैं फॉर मुल्तान सुल्तान्स, और अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं, ये सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग करते हैं तो ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, because जब टारगेट सेट होता है और मुझे लगता है क्योंकि स्कोर एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी तक बनेगा तो बैट्समैन पे प्रेशर भी रहेगा और इनके खिलाफ मारने जाएंगे तो ये पक्का विकेट पिक करेंगे, because ये बहुत ही इकोनॉमिकल और बहुत ही विकेट टू विकेट बॉलर हैं, ठीक है। तो इन पे ये विकेट तभी लेते हैं जब इनको कोई मारने जाता है, ठीक है। तो इसलिए मैं इनको पिक करूँगा हंड्रेड परसेंट अगर अगर इनकी पहले बैटिंग आती है मुल्तान सुल्तान्स की, ठीक है। अगर इनकी पहले बॉलिंग आती है तो मुझे देखना पड़ेगा, वैसे प्लेयर तो इम्पोर्टेंट है ये, ठीक है। नेक्स्ट है उस्मा उसामा मीर। उसामा मीर की बात करें तो ठीक ठाक बॉलिंग कराई लास्ट मैच में इन्होंने, बट एज सच मुझे कुछ खास नहीं लगे, ठीक है। काफ़ी इकोनॉमिकल रहे, बट सेम चीज़ है, अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग आती है तो तो ये अच्छे पिक हैं, फर्स्ट इनिंग में I don't think ये इतने अच्छे पिक होंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट बात करें बैटिंग ऑर्डर में तो आएंगे आफ्टर उस्मान मीर आएंगे समीन गुल, जो कि स्विंग बॉलर हैं, ठीक है। तो लास्ट मैच में इन्होंने ठीक बॉलिंग कराई, इन्होंने डेथ ओवर्स कराए थे या नहीं कराए थे, एक सेकंड देख लेते हैं एक बार। इन्होंने डेथ ओवर कराए थे, एटीन्थ ओवर कराया इन्होंने, ठीक है। और उसके पहले इन्होंने कराया था चौथा ओवर, दूसरा ओवर, ठीक है। तो हो सकता है डेथ ने बॉलिंग कराए, तो पहली बॉलिंग आती है तो I think आप इन्हें पिक कर सकते हैं। Then next बात करें मुल्तान सुल्तान्स की, तो नेक्स्ट है ऑर्डर में अब्बास अफरीदी, जो कि I think दो विकेट लेकर गए लास्ट मैच में, एक बार देख लेते हैं, जी हाँ दो विकेट लिए इन्होंने, ठीक है। और बैटिंग से भी थोड़ा हिट कर लेते हैं, तो अगर पहले बैटिंग आती है तो तो आप इन्हें पिक कर सकते हैं, बट सेकंड बैटिंग में I don't think ये इतने अच्छे पिक होंगे, ठीक है। ओवर्स इन्होंने कौन से कौन से कराए एक बार देख लेते हैं ज़रा। अब्बास अफरीदी ने उन्नीसवां ओवर कराया, सत्रहवां ओवर कराया, तो I think ये इंपॉर्टेंट होंगे because ये डेथ में बॉलिंग करा रहे हैं, तो पहली बॉलिंग आती है तो I think ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे अब्बास अफरीदी, ठीक है। तो इनको भी हमें कंसिडर करना पड़ेगा, ठीक है। Then next है ऑर्डर में लास्ट एहसानुल्लाह, इनको तो बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करेंगे, अमेजिंग फॉर्म में है, कॉन्फिडेंस काफ़ी हाई होगा, पाँच विकेट लिए लास्ट मैच में, जो कि <laughs> मतलब टी ट्वेंटी में एक सपने जैसा होता है, इतने विकेट्स जनरली मिलते नहीं हैं बॉलर्स को, बट क्या बॉलिंग कराई इन्होंने, चार ओवर में एक मेडन, बारह रन, पाँच विकेट, तो I think must pick है ये, ठीक है। तो आइए एक बार सिलेक्शन कर लेते हैं मुल्तान सुल्तान के प्लेयर्स का।
तो आइए जो मस्ट पिक है पहले उन्हें पिक कर लेते हैं। मुल्तान सुल्तान का फ़िल्टर लगा लेते हैं। तो रिजवान मस्ट पिक है, सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी हाई है। Then Rilee Rossouw must must pick हैं because last match में बहुत ही शानदार इनिंग खेली, तो कॉन्फिडेंस होगा आज अच्छी खासी इनिंग्स का। Then मैं मिलर को पिक कर रहा हूँ, मसूद को मैं पिक नहीं कर रहा हूँ। अगर आपको लगता है मसूद अच्छा करेंगे तो आप मसूद को पिक कर सकते हैं, ठीक है। Then आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में मैं किसी को भी पिक नहीं करूँगा। खुशदिल शाह का बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है और बॉलिंग ये करा नहीं रहे हैं, तो उतने अच्छे पिक नहीं होंगे। Then Ehsanullah must pick हैं, ठीक है। तो अभी के लिए जो मस्ट पिक हैं वो ये चार हैं फ्रॉम मुल्तान सुल्तान्स। अब बात कर लेते हैं पेशावर ज़ालमी की। तो बात की जाए पेशावर ज़ालमी के बैटिंग ऑर्डर की तो वो कुछ इस तरीके से रहेगा। ओपनिंग करेंगे हारिस और बाबर आज़म। I think इन दोनों को ही पिक करना इंपॉर्टेंट रहेगा because Haris again बहुत ही तेज़ी से रन्स बनाते हैं और अगर 10-15 बॉल्स भी ये खेल गए तो 25-30 रन बना के जाएंगे, ठीक है, जिसमें चौके छक्के होंगे, तो जिसकी वजह से ये अराउंड 40 से 45 पॉइंट आपको दे जाएंगे आराम से, और विकेट कीपरिंग से भी बैकअप देंगे तो वहाँ से भी पॉइंट्स मिलेंगे, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं उस नज़रिए से, ठीक है। बाबर आज़म अगेन ये तो मिस्टर डिपेंडेबल हैं, रिजवान की तरह रन्स बनाते ही हैं, तो इनको हम पिक करेंगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के अच्छे ऑप्शन होंगे ये। Then next है साइम अयूब। साइम अयूब की बात करें तो लास्ट मैच में थोड़ा सा अनलकी रहे। I think Babar Azam ने शॉट मारा एंड उन बॉलर के हाथ से लग के बॉल स्टंप्स पे लग गई, जिसकी वजह से रन आउट हो गए, तो थोड़ा सा अनलकी रहे। तो अगर आपको लगता है हारिस अच्छा नहीं करेंगे तो आप हारिस को ड्रॉप करके अयूब को पिक कर सकते हैं, because Ayub एक यंग टैलेंट है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, अच्छे बैट्समैन हैं, रन्स बना सकते हैं। बट अभी के लिए मैं इन पे चांस नहीं ले रहा हूँ, मैं हारिस को ही पिक कर रहा हूँ, ठीक है। Then Cadmore की बात की जाए तो ये हमारे गेम चेंजर थे, अकेले ही इन्होंने हमें आ, सारे कॉन्टेस्ट जिता दिए, ठीक है, क्योंकि मैक्सिमम लोगों ने इन्हें ड्रॉप किया था। देखिए ये हमारी Team थी लास्ट मैच में और ये हमारी विनिंग हुई थी, ठीक है। तो सारे कॉन्टेस्ट में मैक्सिमम यही रीज़न था क्योंकि कैडमोर हमारे पास थे और बाकी लोग कैडमोर को नहीं लेकर आए थे, ठीक है ना। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, तो कैडमोर हमारी Team में हंड्रेड परसेंट रहेंगे। Then आते हैं राजापक्षा। राजापक्षा की बात की जाए तो प्लेयर तो अच्छे हैं, बट अगर सेकंड बैटिंग आती है तो उतने अच्छे पिक नहीं होंगे, और रिसेंट परफॉर्मेंसेज अगर आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे तो कुछ खास नहीं है। अभी recently concluded, I mean conclude नहीं हुई है, अभी भी चल रही है। बांग्लादेश प्रीमियर लीग में ये खेले थे, बट आप देख सकते हैं इनकी लास्ट की दो इनिंग्स कुछ खास नहीं है। उससे पहले भी ये नॉन डोमेस्टिक टूर्नामेंट में खेले थे तो वहाँ पर भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, तो I think आप इन्हें ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। एक सेकेंड दोस्तों। Then आपको दिख रहे हैं जेमी नीशम, ये मेरी Team में हंड्रेड परसेंट रहेंगे। लास्ट मैच में भी ये मेरी Team में थे और दो विकेट लेकर गए, सोलह रन बना के गए ग्यारह बॉलों पे, तो अच्छे खासे पॉइंट ये देकर गए हमें लास्ट मैच में, ठीक है। एक बार देख लेते हैं इनका परफॉर्मेंस क्या रहा था लास्ट मैच में, ठीक है ना। तो लास्ट मैच में जो मैच था हमारा वो था ये वाला, ठीक है। तो इन्होंने जो पॉइंट्स दिए हमें वो 75 पॉइंट्स देकर गए, ठीक है। दो विकेट्स लिए थे इन्होंने, 16 रन बनाए, तो इनको भी मैं 100% पिक करूँगा अपनी Team में। Then आ रहे हैं शाकिब। अब शाकिब की बात की जाए तो देखिए इनका बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे हो गया है। अगर इस पोजीशन पे आएंगे तो बैटिंग से कुछ खास करके नहीं जा पाएंगे। हाँ, ये हो सकता है कि Team मैनेजमेंट कुछ ऐसा करे, राजापक्षा को नीचे कर दे और इनको ऊपर कर दे, then तो थोड़ा बहुत इनसे उम्मीद कर सकते हैं हम रन्स की। अदरवाइज़ इतना लो बैटिंग ऑर्डर रहेगा तो रन्स तो हम इनसे कुछ खास उम्मीद नहीं कर सकते, अनलेस कोलैप्स ना हो जाए इनिंग्स में, ठीक है। बॉलिंग से हाँ ये इंपॉर्टेंट है, विकेट लेके जाते हैं, तो I think इन्हें ड्रॉप करना तो रिस्की होगा, ड्रॉप नहीं करेंगे हम, इन्हें अपनी Team में पिक करेंगे, ठीक है। Then आ रहे हैं, एक सेकेंड, नेक्स्ट है ऑर्डर में वहाब रियाज। इनकी बात की जाए तो लास्ट मैच में भी इन्होंने अच्छी बॉलिंग कराई और बैटिंग से भी ये अच्छी हिटिंग कर लेते हैं, तो I think ये काफ़ी बढ़िया पिक रहेंगे। इनफैक्ट मुझे तो ये वाइस कैप्टनसी के भी अच्छे ऑप्शन लग रहे हैं, ठीक है। तो इनको भी मैं अपनी Team में 100% पिक करूँगा। Then बात करें खुर्रम शहजाद की, right arm fast medium bowler. Last match में थोड़ी पिटाई हो गई, चार ओवर में सैंतालीस रन दिए। इनके ओवर देखते हैं, देखिए इन्होंने बीसवां ओवर किया था, सोलहवां ओवर किया था, तो ओवर्स तो ये इंपॉर्टेंट कर रहे हैं। अगर इस मैच में भी ये डेथ ओवर्स में बॉलिंग कराएंगे तो इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। तो उस नज़रिए से ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक सेकेंड दोस्तों, नेक्स्ट है बैटिंग ऑर्डर में मुकीम। मुकीम की बात की जाए तो मुकीम ने लास्ट मैच में सिर्फ एक ही ओवर कराया, ठीक है। तो इनको मैं ड्रॉप ही करके चलूँगा, अभी एज सच इनका कोई इम्पैक्ट आया नहीं है। वैसे ये बैटिंग ऑलराउंडर है, बैटिंग काफ़ी नीचे आ रही है, तो I don't think इन्हें पिक करके कोई फ़ायदा है। Then आपको दिखेंगे सलमान इरशाद बैटिंग ऑर्डर में, जो कि राइट आर्म फास्ट बॉलर हैं, पेस के लिए जाने जाते हैं और ये बैटिंग भी कर लेते हैं, ठीक है। लास्ट मैच में इन्हें एक विकेट मिला, बॉलिंग में थोड़ी पिटाई हो गई, ठीक है। ओवर्स इन्होंने कौन से कराए एक बार देख लेते हैं। तो सलमान इरशाद ने अट्ठारहवां ओवर करवाया, ठीक है। उससे पहले इन्होंने करवाया पंद्रहवां ओवर, ठीक है, then दसवां ओवर, और उससे पहले करवाया इन्होंने सातवां ओवर, ठीक है। तो अगर डेथ में बॉलिंग कराते हैं तो इम्पॉर्टेंट हो जाएंगे, बट अभी के लिए मैं इन्हें पिक करके नहीं चल रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट है खुर्रम। खुर्रम की बात की जाए तो एक बार इनके ओवर्स देख लेते हैं, इन्होंने कब कब ओवर्स कराए थे, ठीक है। एक सेकंड दोस्तों, तो खुर्रम ने चार ओवर में सैंतालीस रन दिए, ठीक है, और कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा इनका। Right arm fast medium bowler हैं ये, तो इनको भी मैं अभी के लिए ड्रॉप ही करके चलूँगा, ठीक है। ओवर्स देख लें इन्होंने कौन से लास्ट ओवर कराया था इन्होंने। अच्छा, इनका डिस्कस हम कर चुके हैं पहले, ठीक है।
तो फिर जो प्लेयर्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं उनका सिलेक्शन कर लेते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से हारिस हमारी Team में रहेंगे from Peshawar Zalmi, then Babar Azam, Cadmore, then allrounder section में रहेंगे नीशम एंड शाकिब, और बॉलिंग सेक्शन में रहेंगे वहाब रियाज। ठीक है, तो अभी के लिए जो हमारे दस प्लेयर हैं वो कुछ इस तरीके से हैं। ग्यारहवां प्लेयर जो हम पिक करेंगे वो हम पिक करेंगे फ्रॉम मुल्तान सुल्तान, और वो होंगे अकील हुसैन। ठीक है, तो मेरी Team कुछ इस तरीके से दिख रही है अभी के लिए। अब बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी की। तो कैप्टन मैं बनाऊंगा बाबर आज़म को अपनी Team का। ठीक है, वाइस कैप्टनसी की बात करें तो आप रिजवान को बना सकते हैं। ठीक है, एक सेफ पिक रहेंगे। आप राली रोजू को बना सकते हैं, ये भी लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके आ रहे हैं। आप डेविड मिलर को भी बना सकते हैं। ठीक है, रिजवान को आप चाहें तो नहीं भी बनाएंगे तो चलेगा, क्योंकि लास्ट मैच में इनकी इनिंग्स मुझे उतनी कन्विंसिंग नहीं लगी, काफ़ी स्क्रैपी इनिंग्स थी, स्क्रैची इनिंग्स थी। तो देख लेते हैं क्या करना है। अभी के लिए मैं वाइस कैप्टन मिलर को बना रहा हूँ, बाकी लाइनअप्स आने के बाद देखते हैं क्या चेंजेस रहते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम भी अपनी Team में चेंजेस करेंगे। ठीक है, तो अभी जो हमारी Team है वो कुछ इस तरीके से दिख रही है। बाकी जो भी अपडेट होगा आपको टेलीग्राम चैनल पे बता दिया जाएगा उसके बारे में। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ फ़ौरन जुड़ जाएं, और सबसे पहले आप Udcra channel को सब्सक्राइब करें। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे बेल आइकन दिखाई देगा, उसके पास आपको सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखाई देगा, उसे प्रेस करें। देन बेल आइकन में जाके नोटिफिकेशंस को ऑल कर दें। और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए आपको बेल आइकन के जस्ट ऊपर मोर दिखाई देगा लिखा हुआ, उसे प्रेस करें। देन आपको नीचे दिखाई देगा join our official Telegram channel, वहाँ पे मोर को फिर से प्रेस करें, आपको लिंक दिख जाएगा। उस लिंक के थ्रू आप हमारे चैनल से जुड़ जाएं। डायरेक्ट सर्च करके ना जुड़ें, इस लिंक के थ्रू ही जुड़ें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।